Hello traders, welcome to my channel. My name is abhaypatil, back with a new video. और thank you first of all जिन लोगों ने भी विश किया, uh, कल बर्थडे था तो बहुत लोगों के विशेस आए, तो उन्हें मैं यहाँ पे thank you बोलना चाहूँगा। एंड, uh, ये जो वीडियो है हम मार्केट का जो, uh, बिहेवियर है वो अंडरस्टैंड करेंगे और देखेंगे कि कैसे पैटर्न्स वर्क करते हैं और पैटर्न्स कितना इंपॉर्टेंट है और सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट पैटर्न, ठीक है। इस पे मैंने वीडियो भी डाला है स्ट्रॉन्गेस्ट पैटर्न इन, uh, मार्केट, उसका आप वीडियो देख सकते हो यूट्यूब पे जाके, मैं यहाँ ऊपर डाल दूंगा। और कैसे मार्केट वर्क करता है, कैसे आप ये जो है, अ, इतना रैली कैप्चर कर सकते थे, price action कैसा वर्क करता है, मैं आपको सब एक्सप्लेन करने वाला हूँ। और मैंने स्विंग स्टॉक्स कब डाले वो भी, अ, इस वीडियो में बताऊंगा, तो ये बहुत इस वीडियो से आपको हेल्प होगी, तो वीडियो पूरा देखना, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको यहाँ पे मेरा टेलीग्राम चैनल के बारे में बताता हूँ, फोर सेवेंटी सब्स है। और यहाँ पे आप देखोगे तो bank Nifty has made a W pattern and can be bullish for coming days. ये मैंने डाला था जुलाई फोर पे, जुलाई फोर यानी तीन दिन पहले, जब बैंक निफ्टी 33,700 पे था। अभी 34,920 पे चल रहा है, 1200 पॉइंट्स की स्ट्रेट रैली है। और मैंने ये भी बोला था कि निफ्टी थोड़ा वीक है कंपेयर टू बैंक निफ्टी। अगर आप देखोगे 0.8% मूव हुआ है और बैंक निफ्टी डबल मूव हुआ है। और उसके बाद मैंने ये भी कहा था कि कुछ लोगों का थोड़ा मार्केट गिरा भी था, मैंने कहा था कि trap was created for sellers 15 minute time frame because there is a big breakout on daily time frame, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें मैं टाइम टू टाइम मेरे टेलीग्राम चैनल पे डालते रहता हूँ। तो मैंने उसमें, अ, ये जो मूव था, हमने ये मूव भी प्रिडिक्ट किया था कि ये छोटा फॉल है, अ, आपको जो है व्यू ऊपर का ही रखना है, ठीक है। अब बैंक निफ्टी की बात करते हैं, कैसा मूवमेंट हुआ। देखो यहाँ पे डब्ल्यू पैटर्न बना था, डब्ल्यू, ठीक है। डब्ल्यू पैटर्न यानी हमने जो है डबल बॉटम पैटर्न बोलते हैं, ये सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट बुलिश पैटर्न होता है। हमने जो है जब मार्केट इस पॉइंट पे था उस टाइम हम कंटिन्यूसली सेल कर रहे थे कि मैंने बोला था कि आपको सेल करना है क्योंकि अभी यहाँ से मार्केट फर्स्ट इंपल्स मूव पे कभी ऊपर नहीं जाता, अ, तो आपको थोड़ा रुकना पड़ेगा, मार्केट को गिरने दो। तो यहाँ पे हमने कंटिन्यूसली शॉर्ट करके, अ, गैप डाउन खुलता गया मार्केट, लेकिन इंट्राडे में हम शॉर्ट कर रहे थे तो जो मार्केट है टॉप बनाकर नीचे गिर रहा था एंड में, तो थोड़ा कंफ्यूजिंग सिनेरियो बनाया था क्योंकि गैप डाउन में ही टारगेट सेट हो रहे थे, लेकिन मार्केट नीचे गया, ठीक है, ऑलमोस्ट फाइव एट हंड्रेड पॉइंट नीचे गया। उसके बाद थोड़े तीन दिन हॉल्ट किया, देखो तीन दिन यहाँ पे हॉल्ट करके चार दिन बोल सकते हो, यहाँ पर भी एक रेंज वा, वाला हॉल्ट आया। उसके बाद इसने ये ब्रेकआउट दिया। इसके बाद मैंने बोला कि आपको कंटिन्यूसली जो है बुलिश रहना है और बाइंग की तरफ ध्यान देना है, तो ठीक है। तो यहाँ पे क-, कंफर्म हो गया था कि एक मार्केट जो एक डब्ल्यू सा पैटर्न बना रहा है, डबल बॉटम, और उसके बाद हमने यहाँ पे एंट्री ली। मार्केट एक दिन थोड़ा कंफ्यूज किया और उसके बाद कंटिन्यूसली जो है ब्रेकआउट दे रहा है। और अब हमें आने वाले दिनों में 35,800 तक ये जो गैप है यहाँ तक, अ, मार्केट में रैली करता हुआ दिख सकता है। लेकिन, अ, एक दिन रेड भी आएगा, थोड़ा रिट्रेस होगा, फिर थोड़ा ऊपर जाएगा, डायरेक्टली नहीं जाएगा क्योंकि यहाँ से मार्केट ट्रैवल कर रहे हैं। तो एक दो रेड डेज और फिर इवेंचुअली thirty five thousand eight hundred हमें हिट करते हुए देख सक, देखने मिल सकता है। जबकि निफ्टी जो है, निफ्टी में अभी ब्रेकआउट आया है, निफ्टी में आज ब्रेकआउट आया है, देखो ये नेकलाइन अभी क्रॉस किया है इसमें, तो निफ्टी आने वाले दिनों में हमें निफ्टी स्ट्रांग होता हुआ दिख सकता है और बैंक निफ्टी स्लो हो सकता है। सो ये हमारा एनालिसिस था जो हमने किया था टेलीग्राम चैनल पे, यूट्यूब पे भी मैंने डाला था, जो कि बहुत अच्छा वर्क किया और बहुत लोगों को प्रॉफिट्स हुआ। अनदर थिंग, स्विंग स्टॉक्स की अगर बात करेंगे हम तो एस्कॉर्ट्स ने हमारे टारगेट हिट किया है और एस्कॉर्ट्स की बात करें, सॉरी हैवेल्स ने हैवेल्स ने टारगेट हिट किया, ओके, तो हैवेल्स ने टारगेट हिट किए हैं और यहाँ पे रेजिस्टेंस तक पहुँच गए, तो आप लोग टारगेट्स बुक कर सकते हो। अगर एस्कॉर्ट्स की बात करेंगे तो एस्कॉर्ट्स भी ऑलमोस्ट हमारा टारगेट हिट होने आया है, थोड़ा ही बचा है। देखो यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लेवल है, देखो ये रेजिस्टेंस लेवल पे क्या होता है, मार्केट थोड़ा रिजेक्शन दिखाता है, तो ऐसे टाइम पे ना आप eighty percent, seventy percent book करना चाहिए, क्योंकि इतने के लिए आपको जो है पूरा प्रॉफिट, क्योंकि क्या होता है रेजिस्टेंस पे क्विकली मार्केट गिर सकता है, तो आप है ना आपका हाफ क्वान्टिटी बुक कर लो या एटी परसेंट बुक कर लो, सिर्फ थोड़े के लिए आप पूरा मत ट्रेड होल्ड करो। बाकी एच डी एफ सी है, एच डी एफ सी भी ऊपर जा रहा है, जैसे जैसे बैंक निफ्टी ऊपर जाएगा एच डी एफ सी भी ऊपर जाएगा। एशियन पेंट्स जो है, एशियन पेंट्स भी ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट, देखो यहाँ पे भी सेम, यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल है, देखो यहाँ पे इस स्विंग को फॉलो कर रहे हैं और यहाँ से रिजेक्शन है, तो यहाँ पे भी मैं कहूँगा कि आप थोड़ा टारगेट कम करके इसे बुक कर लो। बाकी हमारे सारे जो सिर्फ अडानी पोर्ट से जो पीछे रह गए, ये भी हमें देखो यहाँ पर भी डब्ल्यू पैटर्न बना है, नेक लाइन ब्रेक किया, इसमें भी रैली देखने मिल सकती है। और एस्कॉर्ट्स में भी ऑलमोस्ट हमारे जो है टारगेट हिट हो गए। तो सारे स्टॉक्स ये बता दिए मैंने, सारे स्विंग स्टॉक्स में आपके टारगेट हिट हुए। जिन लोगों भी इस स्विंग स्टॉक्स से फ़ायदा हुआ है, प्लीज़ टेलीग्राम चैनल, प्लीज़ मुझे आप व्हाट्सएप या टेलीग्राम चैनल पे बता सकते हो। जो नंबर है, लिंक, लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में है, तो इससे मुझे अच्छा लगेगा कि लोगों का जो है हेल्प हो रहा है। तो आपको जैसे मैंने बताया कि सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट पैटर्न जो है डब्ल्यू पैटर्न, ये कहीं भी आपको दिखता है तो आपको उसमें ट्रेड लेना चाहिए। इसका जो विन रेट है बहुत अच्छा है और भी आने वाले दिनों में मार्केट थोड़ा बुलिश रह सकता है, तो आपको जो है बाइंग के लिए थोड़ा ध्यान रखना। तो होप ये आपको मैंने सारे स्विंग स्टॉक्स पे अपडेट बता दिया, आपको बुक करना है एग्जिट, आने वाले मार्केट का आपको प्रेडिक्शन बता दिया और जो मार्केट बिहेवियर है, कैसे मार्केट वर्क करता है और उस पर भी आपको जो है आइडिया आ चुका होगा। कल अच्छी वीडियो, इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाते हैं। ये एक, एक वीडियो था क्योंकि बहुत लेट हो गया था वीडियो बनाने के लिए। Thank you for watching, मिलते हैं कल न्यू वीडियो के साथ।